हेलो फूडीज, आधीज फूडी मिल्स में आपका स्वागत है, आज हम बनाने जा रहे हैं होमेड पॉपकॉर्ण, यह बहुत ही जल्दी बनकर तयार हो जाते हैं और बहुत कम बजट में बनकर तयार हो जाते हैं, बिल्कुल बजार देश आएक आपको इसमें, तो चलिए ब करम नहीं है, और इसमें मैंने यहाँ पर आधा कप डाला है, पॉपकॉर्ण के डाने, कॉर्ण डाले हैं, कॉर्ण हमको इतने लेने हैं कि यह तेल में डूप जाए, बहुत कम ओईल नहीं चाहिए, आप बटर भी ले सकते हैं, ओईल की बजाए, इसी के साथ मैं डाल रही ह यहाँ पर, हाफ टी स्पून हल्दी, हल्दी से बहुत अच्छा कलर आता है इसका, और वन टी स्पून नमक, इसे मैं चला लूँगी, गैस की स्पीट अभी मैंने फुल पर रखी हुई है, फुल स्पीट में ही इसे चला लेना है, पॉपकॉर्ण हमारे पॉप अप होना स् स्पीट को कम कर दूँगी, कुकर के ढखकन को हम उल्टा ढख देंगे, और कम स्पीट में, जब तक आवाज बन नहीं हो जाती है कुकर की, तब तक हम इसे होने देंगे, तीन मिनिट हो गए है, वो पॉपकॉर्ण पॉप अफ हो रहे है, मैंने ढखकन हटा दिया है, आप देख सकते हैं, आवाज आनी बहुत कम हो गई है, मतलब हमारे पॉपकॉर्ण बन गए है, अब हम इसे निकाल लेंगे, और सर्फ कर लेंगे, तयार है हमारे लाइए और कमेंट सेक्षन में मुझे ज़रूर बताएए कि आपको इने रेसीपी कैसी लगी, और मैं इसके आगर आपको कैरेमल पॉपकॉर्ण की भी रेसीपी शेडर करने वाली हूँ, तो वो भी मुझे आप कमेंट सेक्षन में जरूर बताइएगा, और प्लीज मैने लाइक, सब्सक्राइब, शेर और कमेंट जरूर किजिए थैंक यू